नमस्कार, आप देख रहे हैं Cityweb न्यूज। मैं प्रीति चंद्रा किसान बुलेटिन के साथ एक बार फिर हाजिर हूं। आज हम आपको किसान बुलेटिन से छोटी बड़ी खबरों से रूबरू कराएंगे। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरुआत करते हैं पहली बड़ी खबर से।
किसानों के भारत बंद का असर पूरे देश में दिख रहा है। कई राज्यों में ट्रेनों को रोका गया। किसानों ने सुबह 11 बजे से दोपहर 3 बजे तक यानी 4 घंटे का सांकेतिक बंद बुलाया था, लेकिन इसका असर सुबह 8 बजे से ही दिखने लगा।
सिंधु सीमा पर भारी संख्या में सुरक्षा बल तैनात। सीमा पर किसानों का विरोध प्रदर्शन का आज तेरहवां दिन है। किसानों द्वारा आज भारत बंद बुलाए जाने के मद्देनजर सिंधु सीमा, हरियाणा दिल्ली सीमा पर सुरक्षा बलों की भारी तैनाती की गई। वहीं यूपी में पुलिस विभाग भी अलर्ट पर है। भारत बंद को देश के सभी विपक्षी दलों ने दिया अपना समर्थन। तमाम राजनीतिक दलों ने सुबह आठ बजे से ही भारत बंद के तहत किया विरोध प्रदर्शन शुरू। किसान बंद के मद्देनजर सोनिया गांधी नहीं मनाएंगी अपना जन्मदिन। कृषि कानूनों के खिलाफ चल रहे किसान आंदोलन और महामारी की स्थिति के मद्देनजर कांग्रेस की अंतरिम अध्यक्ष सोनिया गांधी ने यह फैसला लिया। भारतीय किसान यूनियन के प्रवक्ता राकेश टिकैत ने कहा, हमारा विरोध प्रदर्शन पूरी तरह से शांतिपूर्ण होगा। उन्होंने यह भी कहा कि अगर हमारे द्वारा बुलाए गए भारत बंद में कोई दो या तीन घंटे के लिए फंस जाता है तो हम उन्हें पानी और फल भी प्रदान करेंगे। शिवराज ने विपक्ष को घेरा। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा कि कांग्रेस इस कानून के पक्ष में थी, भारत बंद कोई समाधान नहीं और ना ही कोई इसका औचित्य है। राजद कार्यकर्ताओं ने भारत बंद को दिया अपना समर्थन। बिहार में राष्ट्रीय जनता दल पार्टी के कार्यकर्ताओं ने केंद्र सरकार के कृषि कानूनों के खिलाफ किसान संघ द्वारा बुलाए गए भारत बंद को अपना समर्थन दिया। इस दौरान राजद कार्यकर्ताओं ने दरभंगा के गंज चौक पर टायर भी जलाया। अखिलेश यादव का ट्वीट, किसानों के समर्थन में लखनऊ में प्रदर्शन में हिस्सा लेने के मामले में यूपी के पूर्व सीएम अखिलेश यादव पर सोमवार को कार्रवाई की गई थी, जिसके बाद उनका पहला ट्वीट है जिसमें उन्होंने लिखा है कि अपनी जमीन की खातिर हम मिट्टी में जा लिपटेंगे, वह क्या हमसे निपटेंगे, नहीं चाहिए भाजपा। आपका आरोप, केजरीवाल हुए नजरबंद। कृषि कानून के खिलाफ किसानों द्वारा बुलाए गए भारत बंद के बीच आम आदमी पार्टी ने बड़ा आरोप लगाया। आपका कहना है कि दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल को घर में ही नजरबंद कर दिया गया है। हालांकि दिल्ली पुलिस ने आम आदमी पार्टी के दावे का खंडन भी किया है।
क्या आप भी किसानों द्वारा भारत बंद का समर्थन करते हैं? अपने अपने विचार हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर दें। किसान आंदोलन से जुड़ी हर छोटी बड़ी खबर पाने के लिए हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें।